जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, धनु संक्रांति 16 दिसंबर से होने वाली है और ये जो धनु संक्रांति होगी, ये पाँच राशियों के करियर को चमकाने वाली, उनके भाग्य को चमकाने वाली होगी। सूर्य संक्रांति का मतलब है सूर्य का धनु राशि में प्रवेश। सूर्य हर महीने राशि बदलते हैं और अभी तक एक महीने के लिए अभी सूर्य केतु के साथ थे वृश्चिक राशि में। अब 16 दिसंबर को ये धनु राशि में आ जाएँगे, जो कि गुरु की राशि है। सूर्य का गुरु की राशि धनु राशि में आना बड़ा ही उत्तम संकेत है, क्योंकि सूर्य और गुरु दोनों एक दूसरे के मित्र हैं और सूर्य अग्नि तत्व के ग्रह है, जबकि धनु जो है अग्नि तत्व की राशि है। ऐसे में ये जो ये एक संयोग होगा, ये जो धनु संक्रांति होगी, ये बारह में से पाँच राशियों के लिए बड़ी फायदेमंद साबित होने वाली है, बहुत ही लाभदायक, भाग्य को बदलने वाली होने वाली है। तो आज की इस वीडियो में हम उन्हीं पाँच राशियों के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो इन पाँच राशियों में जो सबसे पहली राशि है वो है मंगल की राशि मेष राशि। मेष राशि वाले लोगों के लिए सूर्य 16 दिसंबर से नौवें भाव में गोचर करेंगे। नौवां भाव कौन सा होता है? नौवां भाव भाग्य का भाव होता है, धर्म का भी होता है और परिवार का भी होता है। लेकिन भाग्य भाव में पिता के कारक सूर्य का जाना आपके भाग्य का भरपूर साथ दिलाएगा। सूर्य यहाँ बैठकर आपके भाग्य को सपोर्ट करेंगे, आपके कामों को बनाएँगे। जो काम काफी लंबे समय से अटके हुए थे उन कामों को अब आप पूरा होता हुआ देखेंगे। सूर्य के इस गोचर से धार्मिक रूप से और आध्यात्मिक रूप से आप काफी सक्रिय रहेंगे। धर्म कर्म के कामों में आपकी रुचि भी बढ़ेगी और इस दौरान आप कई तरह के धार्मिक कार्यक्रमों का हिस्सा भी बन सकते हैं। पारिवारिक जीवन में भी आपको सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे। हालाँकि पिता के साथ थोड़ी आपको अपनी नरमी दिखानी होगी, क्योंकि उनके साथ मतभेद हो सकता है किसी बात को। ऐसा हो सकता है कि आपके वैचारिक मतभेद हो जाएं, विचार एक दूसरे से ना मिले। और सूर्य की जो सप्तम दृष्टि है वो आपके तीसरे भाव पर पड़ रही है। तीसरा भाव पराक्रम का होता है, भाई बहन का होता है। इसीलिए ये एक महीना आपके साहस को बढ़ाने वाला होगा, पराक्रम को बढ़ाने वाला होगा, पराक्रम में वृद्धि करने वाला होगा और आप अपने कार्यक्षेत्र में एक अलग पहचान बना पाएंगे। देखिए, भाग्य भाव में सूर्य हैं और जनवरी तक रहेंगे, जनवरी 16 तारीख तक। तो इस नए वर्ष की जो शुरुआत हो रही है ग्रहों के स्वामी सूर्य के भाग्य भाव में बैठने से हो रही है। ये एक आपके लिए शुभ संकेत भी है।
तो ये बहुत ही उत्तम रहेगा। अब हम दूसरी राशि की बात करेंगे। दूसरी जो राशि है वो खुद सूर्य की राशि सिंह राशि है। सिंह राशि पर धनु संक्रांति का जो प्रभाव होगा वो पंचम दृष्टि से पंचम भाव में होगा, क्योंकि सूर्य आपके पांचवें भाव में बैठेंगे। पांचवा भाव शिक्षा का है, संतान का है, प्रेम का है, व्यापार का है, बुद्धि का है। तो पांचवें भाव में सूर्य का आना छात्रों को अपनी शिक्षा को लेकर ज्यादा तो मेहनत करनी होगी, लेकिन उनको जो उसका रिजल्ट मिलेगा वो बड़ा ही उत्तम देखने को मिलेगा। उच्च शिक्षा और विदेश में शिक्षा के लिए अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो आपको अच्छे अनुकूल परिणामों की प्राप्ति हो सकती है। इस राशि के लोगों को संतान पक्ष से भी खुशी सुनने को मिलेगी, खुशी देखने को मिलेगी। आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत रहेगा और इस दौरान बीते समय में किए गए निवेश का लाभ सिंह राशि के लोगों को देखने को मिलेगा। अगर आप किसी मानसिक परेशानी से बड़ा परेशान थे तो उनसे भी मुक्ति पाने का मौका मिलेगा। अब इस समय आपके पिता का सलाह मशवरा आपके काफी काम आएगा, उनके अनुभव से आपको काफी लाभ भी मिलेगा और लाभ मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं बनी हुई हैं कि आपको इस दौरान लाभ मिलना ही मिले, मिलेगा ही मिलेगा। पंचम भाव में नए वर्ष की शुरुआत होगी सूर्य के यहाँ बैठने से, तो विद्यार्थियों के लिए ये वर्ष बहुत ही उत्तम रहेगा। अब तीसरी राशि की बात कर लेते हैं जो कि खुद धनु राशि है। धनु राशि में ही सूर्य का गोचर हो रहा है एक महीने तक और नए वर्ष की शुरुआत ये धनु राशि में ही सूर्य के गोचर के दौरान होगी। तो ये क्या करेगा, ये आपके अगर आप तक अभी आप तक अभी जो कामों को अटका हुआ देख रहे थे, काम अभी तक सारे अटके हुए थे, वो इस दौरान आपके पूरे हो जाएंगे। निर्णय लेने की आपकी क्षमता बड़ी अच्छी रहेगी, जिससे कार्यक्षेत्र में भी आपको अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। आपकी वाणी, आपके व्यक्तित्व में गजब का आकर्षण रहेगा, जिससे सामाजिक स्तर पर भी आपकी जो प्रतिष्ठा है वो बढ़ेगी, मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। इस राशि के जो जातक मीडिया के क्षेत्र से जुड़े हैं, राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं, शिक्षा के क्षेत्र में काम करते हैं, उनके लिए सूर्य का गोचर बड़े अच्छे परिणाम लेकर आया है। तो ये समय धनु राशि के लोगों के लिए बहुत उत्तम है। इस समय का पूरा लाभ आपको जरूर उठाना चाहिए। अब बात करते हैं हम चौथी राशि की। चौथी राशि है कुंभ राशि, शनि की राशि है कुंभ राशि। और कुंभ राशि के लोगों के लिए जो सूर्य का गोचर है वो आपके लाभ भाव में है, एकादश भाव। इसीलिए आपके कई तरह के क्षेत्रों पर इसका प्रभाव होगा और जो भी जातक जिस क्षेत्र में काम करते हैं तो विभिन्न क्षेत्रों से इस राशि के लोगों को धन लाभ भी मिलने वाला है।
जो लोग सरकारी क्षेत्रों में काम करते हैं, सरकारी नौकरी करते हैं, सरकारी योजना से जुड़े हुए हैं, तो उनके लिए भी समय अच्छा है। अगर आप अपनी जॉब में ट्रांसफ़र चाहते थे तो आपके लिए अच्छे बदलाव के योग बन रहे हैं। ट्रांसफ़र की बातें चल सकती हैं। इस समय किया गया निवेश भी आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद होगा। अब देखिए, नए वर्ष की शुरुआत आपके लाभ भाव में सूर्य के बैठने से हो रही है। सूर्य सभी ग्रहों के स्वामी हैं, राजा हैं वो, और आपके लाभ भाव में बैठे हैं। लाभ भाव में सूर्य का बैठना बहुत उत्तम नए वर्ष की शुरुआत लेकर आया है। पारिवारिक जीवन में बड़े भाई बहनों का सपोर्ट मिलेगा, उनके साथ आपके संबंधों में सुधार होंगे और उनके ज़रिए लाभ का योग भी बन रहा है। पारिवारिक स्थितियाँ बड़ी स्ट्रांग दिखाई देंगी। इस राशि के लोग जो हैं, उनको अपने किसी पुराने काम से बड़ा सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेगा। यानी आपकी मेहनत का पॉजिटिव रिज़ल्ट भी आपको इस सूर्य के गोचर के दौरान देखने को मिलेगा। अब पांचवी और अंतिम राशि जो है मीन राशि। मीन राशि के लोगों के लिए दसवें भाव में सूर्य का गोचर है। कर्म भाव में सूर्य जाएँगे। इस भाव में सूर्य को दिशा बल प्राप्त होता है। ऐसे में सूर्य के गोचर से आपको सुखद परिणाम प्राप्त होने की पूरी पूरी संभावनाएँ हैं, खासकर करियर के लिहाज से। ये सूर्य का गोचर अच्छा आपके लिए रिज़ल्ट लेकर आया है। मीन राशि के उन लोगों को रोज़गार मिलेगा जो काफ़ी लंबे समय से रोज़गार प्राप्ति का इंतज़ार कर रहे थे या रोज़गार पाने के लिए प्रयास कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे। दूसरी तरफ़ वो लोग जो विदेश में जाकर जॉब करना चाहते हैं और आप प्रयास कर रहे हैं, उनकी ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है। बाहर जाने का मौका मिलेगा, अच्छी जॉब आपको मिल सकती है। आपके पिता नौकरी पेशा हैं या आपके पिता व्यापार करते हैं तो उन्हें भी लाभ प्राप्ति का योग है। सामाजिक स्तर पर आप अपनी स्पष्ट वाणी से प्रभाव जमाएँगे, समाज पर आपका व्यक्तित्व बड़ा निखर कर आएगा, मान सम्मान में वृद्धि होगी। तो ये सूर्य का गोचर बहुत उत्तम रहने वाला है। आपको इस गोचर का पूरा लाभ उठाना चाहिए अपने इन्हीं क्षेत्रों में जिनका, जिनसे आप जुड़े हैं, उनमें ज़्यादा मेहनत करें ताकि उसका रिज़ल्ट आपको अच्छा मिले। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।